उम्शरनागत दीनार्त परित्राण पराइने सर्वशार्त हरेवी नारायन नमोस्तुते यादेवी सर्वभूतेशु निद्रारूबेन जंजिदा नमस्तसे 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 नमोनवावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावा कभी पतन के योग बनते हैं कभी हमारे जीवन में कौन सा कब मोड कैसा आने वाला है यह सारा ग्रह के आधीन है ग्रहों का प्रभाव हम सब किस प्रकार से जाने उसके लिए जोतिश विज्ञान की संद्रक्षा हमारे रिश्मुल्यों ने करी तो आज हम उपस्तित हैं आपके करक राशी वालों के लिए ग्यारा मई से लेकर विशर्षता और पर आप समझें 20 तारिक तक का समय कैसा है देखिए ग्रहों की गणना के अनुसार से यदि हम समझने का प्रयास करें तो यह समय आपके लिए बड़ा अच्छा दिखाई देता है सफलता के लिए कारे करने के यदि आप तरतस्तों करेंगे तो अवश्य सफलता के अद्भुत योग बन सकते हैं राज योग बनता दिखाई दे रहा है आपके गोचर के अनुसार से शुक्र ग्रह प्रबल होकर जिस परकार का योगा योग बना रहा है वो साफतार पर दिखाता है कोई महतोपूर्ण आपके लिए योग बन सकता है लिकिन मन में कुछ अजीब प्रकार की स्थिती बन सकती है क्योंकि जो मंगल हैं वो करकराशी में आ गए हैं जो आपके लगनस्त स्थित हैं और शनी के साथ शड़ाष्टक योग बना रहे हैं तो इससे आपको साफधान रहने की जरूवत है यदि आप इसके लिए कुछ उपाए करने कैसे उपाए करने कब करने हैं वो भी हम खास बताने वाले हैं इन दिनों में कुछ खास योग भी बनने वाले हैं जो विशेश तोर पर ऐसे सिद्ध महूर्त रहेंगे कि जिसमें जो मंगल के दुआरा शनी को भी खराब करने का क चांग समझें गुरुवार का अवसर है जेट का महीना चल रहा है जेट का और शष्टी तिथी विद्धेमान है और ग्रहों का योगा योग साफ दिखाता है कि आपके लिए आगे बढ़ने के योग बन पाएंगे आपके मन के अनुसार आप काम करेंगे मन की बास सुनकर काम करेंगे और साथ-साथ इंट्यूशन को महत्त देंगे मन शान्त होगा तभी मन की बास समझ सकते हैं क्योंकि मन में कई प्रकार के विचार उत्पन होते हैं और ऐसे में मन में जो बात आ रही है उसको आपको इशारा समझना भी पड़ेगा तो कि मन के अंदर परमात्मा में और समझते हुए कारे करने की ज़रुद हैं बुद्ध उदे हो रहे हैं ग्यारा तारिक और बुद्ध उदे होने की कारण से आपके कई सारे कार्यों में सफलता के योग बनाएंगे और खासनार पर क्य प्रकार से जो हूँ कर ने कर रहें उसको नया बंद्रा काल में कोई निया काड़े आरम ना करें, कोई निया क्रिये विक्री देते हैं। 12 माई को देखें, 12 माई को गुरहों का योगा योग दिखाता है। शुक्रवार है सप्तमी है जो कालाश्टमी का योग बना हुआ है कालाश्टमी देखिए कृष्णपक्ष की जो अश्टमी होती है वो साफत और विश्वत और पर बवान शिव की अराधना का अवसर माना जाता है और चन्रमा की स्तिती तो वैसे ही आपके अनुकूल चल रही प्रभाव लाब लेते हुए कारे करने के लिए शक्षम है और बहुत बढ़िया तरीके से ऐसा रिखाई देता है कि कोई राज्य संबंदित कारे आप संपादित करने के लिए प्रयास कर सकते हैं और उसका लाब आपको मिल सकता है आप कालाश्टमी की दिन शाम की समय भव भी बना हुआ है, सासर मंगल शनी का शडाष्टक योग भी बना हुआ है, तो इन सब को ठीक करने का आपको प्रयास करना चाहिए, अन्निता ये समस्त बनते हुए कारों में विलंब कर सकते हैं, शनी महाराज वहाँ बैठ कर आपके दशंभाव को देखते हैं, जो कारे सिध् प्राप्त करने के योग बन सकते हैं, तेरा मही के ग्रह योगों को समझने का प्रयास करें, तेरा मही को आपके ग्रह योग जो दिखा रहे हैं, वो विशेशत तोर पर, उस दिन अश्टमी का योग है, उदर तिति बाद में नौमी आ जाएगी, लेकि नौमी शेय हो जाए पूरे विश्व में किस प्रकार की स्थिति बनी हुई है यह मंगल और शनी का शडाष्टक योग जो बना हुआ है विश्व में अशान्ति का योग बनाता है और यह कहीं भी आगे आने वाले 3-4 महीनों में भयावा स्थिति उत्पन्न कर सकता है ऐसे में आपको अपने मन को शान्त रखने का प्रयास करना चाहिए जो ग्रहों का परिवर्तन है वह भी आपके लिए स्वास्त के लिए कहीं ना कहीं कष्ट देने के योग देता है तो ऐसे में कासदोर पर जो मौसम का परिवर्तन हो रहा है उससे अपने स्वास्त का भी विशेशत दोर ध्यान रखने कि आपको प्रयास करना चाहिए. कोई उधार वांगने सुभे-सुभे आ सकता है, उसे बचने का प्रयास करें, उधार दिया तो पैसा फस कता है, फिर जगडे के कारण से आपको कश्ट देनी के योग बनाएगा, तो इसलिए साथधानी की साथ काम करने का प्रयास करेंगे, और उस दिन ग्रहों की गणना आपके लिए साफ तोर पर दिखा रही है कि आपको आप नए संपर्कों से लाभ हो सकता है और नए संपर्क आपके लिए कोई महतवपूर्ण कारे कर सकते हैं बड़े लोगों से मिलने का यूग बन सकता है अच्छे लोगों सम्भंध लोगों स पीछे रह सकते हैं चओड़ो क्या करना है गर्मी है बात में जाएंगे ऐसी स्थिति नहीं दो देंके शाम को भद्रा काल है शाम को करीब करीब तीन बुच के 43 मिनिट के बाद से यहां पर भद्रा अरफार काल दिखाई दिता तो ऐसे में नै चीजों का घर में लाना शुब नहीं रहेगा नई चीजों, आरंब करणा भी शुबन दिखाई दिता तो उससे बचने का आकू कारइक करना चाहिए वहीं हम बात करें 15 15 माई की तिथी बहुत ही विशेश है। भी मारगी होंगे और ये आपके लिए बड़े पॉजिटिव साइंग है। भी माई देते हैं आने वाले समय में। लेगिन साथ-साथ चंदर्मा का परिवर्तन हो रहा है वो बहुत शुब रहेगा। चंदर्मा का परिवर्तन मीन दाशी में जाना 3-27 मिनट पर सुरात में हो जाएगा। ये दिखाता है कि आपके भागे से अच्छे कारे आपके द्वारा संबादित हो सकते हैं। धर्म के परति आपकी जो अच्छा है वो जाक सकती है धर्मिक परंपराओं में, धर्मिक रीतियों में आपका विश्वास उदे हो सकता है। ये आपके बहुत सारे कष्टों को दूर करने की योग बना सकता है और सफलता देने की योग बना सकता है तो इसका सदमार्क पे उपाय करते हुए आप यह दिलाब लेंगे तो बहुत अच्छा देगी सौमवार का अफसर है एकादिशी है ऐसे में चावल का सेवन ना करें च आपको सयोग उत्पन प्राप्ति करा सकता है कोई बड़ा विक्ति बड़ा लोग विक्ति आपके साथ मिलकर कोई कारें अच्छा कर सकता है उसका सयोग आपको प्राप्त होगा उससे लाब प्राप्त होगा देखिए मंगलवार का अफसर है तो करक राशी वालों विशेश इस तर्वे मंगल ये हनुवान जी की प्राप्त करने के लिए बड़ा सुंदर माना जाता है इस दिन मदुसुदन द्वादिशी भी है और साथ साथ ग्रहों की गणना साफ दिखाती है कि इस दिन एक सर्वार सिद्ध योग भी बना हुआ है सुबह 5 बचके 34 मिनट से लेकर को करीब करीब सुबह 8 बचके 15 मिनट तक का महूर्थ बड़ा शुब है कोई नियाकारे आरंब करना हो तो इस महूर्थ का लाभ ले सकते हैं और कोशिश करें हनुआ जी के अराध्रहावश्य करें देखिए मंगल और शनी का शड़ाष्टक योग पुना समझा दूं और ब कोई भी अधर्मिक कारे करना वह आपके लिए ठीक नहीं रहेगा क्योंकि मंगल आपको और ज्यादा शनी के प्रभाव से ग्रसित कर देगा कष्ट देदेगा स्वास्त पर भी अनुकूल प्रभाव नहीं पड़ेगा तो इससे बचते हुए कारे करने की जरूरत है बुद्ध प्रदोष पड़ा हुआ है उस दिन देखिए बुद्ध प्रदोष जो है बड़ा शुभ योग बनाता है बुद्ध प्रदोष जो है बवान शिव की अराधना करने का बड़ा सुन्दर अफसर है और बवान शिव की अराधना करके समस्त्र कष्टों को हम दूर कर सकते हैं प्रदोष और शिवरात्री का योग भी है मासिक शिवरात्री कृष्ण पक्षकी चतुदशी और त्रिवोदशी का जब संयोग हो जाए और रात्री में चतुदशी विद्यमान हो जाए तो ऐसे में मासिक शिवरात्री बनाई जाती है तो उस दिन बहुत सुंदर उसके दिन की शाम यानि करक राशी वालो एक समझो समस्त कश्टों को निवारणं करने के लिवायन शिल्गा ना मवश्य लेने का प्रयास डूर्ट के दौर भगवान शिल्ग के श्यान कराने का प्रयास करें आपकर कौन सा पुद्ध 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 की योग देता है